तो चलिए बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से जोरदार तरीके से और बिल्कुल एक फिर से दिलचस्प कहानी आपके सामने। सक्सेस स्टोरीज़ के कारवां लगातार चल रहे हैं और मैं हमेशा जो है बॉयज़ को लेकर के आता रहा और उनके इंटरव्यूज़ करता रहा, but today I am really feeling proud कि मैं लगातार इस समय गर्ल्स कैंडिडेट्स के इंटरव्यू कर रहा हूँ जो फाइनली सेलेक्टेड हैं और Indian Airforce में ग्रीन कार्ड होल्डर हैं। तो आज ऑब्वियसली ऐसे ही कुछ एक इंटरेस्टिंग कहानी आपके सामने है, उस संघर्ष, उस जर्नी को कि कैसे एक गांव से निकल करके एक बच्ची मेहनत करती है और फाइनली अपने सपनों को, अपने लक्ष्य को वो पूरा करती है। और मुझे लगता है कि ये प्रेरणा एक ऐसी प्रेरणादायक कहानी शायद आप भी सुनेंगे तो आप में भी एक मोटिवेशन आएगा और देश की मैं कहूँगा हज़ारों हज़ार जो है जितनी भी हमारी बच्चियाँ हैं उन सबको भी मोटिवेशन मिलेगा कि अगर वो भी घर से निकल के कुछ करना चाहें तो अपने सपनों को जी सकती हैं। तो सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है आशु आपका बच्चा। एंड uh, आशु मुख्यतः आप अमेठी ज़िले से आती हैं। चलिए तो <clears throat> कुछ बताएं सबसे पहले अपने बारे में, फिर मैं Indian Airforce की इंफॉर्मेशन पे आऊँगा। बताएं कुछ अपने बारे में।
सर मेरा Ashu Yadav नाम है और मैं अमेठी से हूँ।
जी जी।
और सर मैंने रिटर्न का जो प्रिपरेशन है वो भी यही mkc से ही किया और अक्टूबर में आई यहाँ पे और Phase 2 भी यहीं से क्लियर किया मैंने।
जी जी जी।
और सर मेडिकल तो मेडिकल ही है।
मेडिकल तो मेडिकल है। हाँ, तो मेडिकल
<laughs> सर वो तो उसका भी Pre-Medical मैंने एम के एच से लिया।
कर लिया था, तो मेडिकल को देख के डर तो नहीं लगा?
यस सर। नहीं सर, बिल्कुल।
कंफर्टेबल थे कि that's not issue.
Yes sir, yes sir.
चलिए Finally कितने लोग जो है मेडिकल के लिए गए थे आपके बैच से?
सर 44 की रिपोर्टिंग थी और 20 फिट।
44 का। अच्छा, बाकी रेस्ट जो है वो अनफिट हो गए।
अनफिट थे। Yes sir.
चलिए 20 फिट हुए, 50% का रेशियो चला है हर जगह ये देखने को मिला ओवरऑल।
Yes sir.
चलिए बहुत बढ़िया। तो अक्टूबर में आपने जर्नी शुरुआत की और जनवरी में ही आपका जो है एग्ज़ाम कंडक्ट हो गया।
Written exam yes
हाँ, तो काफ़ी जल्दी थी ये। तो आप कॉन्फिडेंट थे written exam को लेकर के?
sir. सर थोड़ा सा नर्वस थी मैं, बाकी आ, मतलब आ, मुझे था बिलीव था कि मैं कर लूँगी।
हम्म हम्म बहुत बढ़िया। तो जैसे कि एक्स आपने लक्ष्य बनाया कि भाई?
सर मेरा बोथ टारगेट था, बट यहाँ पे जो था मैंने वाई का कोर्स लिया था।
जी,
इवनली मेरा सर वाई में भी क्लियर है और एक्स जो है उसमें कट ऑफ 23 और मेरे मार्क्स 35.5 हैं।
क्या बात है,
बट सर यही था कि फिज़िक्स में जो है सेवन कट ऑफ थी और मेरे 6.5 मार्क्स है, तो 0.5 का थोड़ा वो रह गया।
गड़बड़ हो गया मामला। वाई ग्रुप में कितना स्कोर किया आपने?
Yes sir. सर वाई ग्रुप में कट ऑफ 27.5 और मेरे 32.5 मार्क्स हैं।
क्या बात है, बहुत बढ़िया, कोई दिक्कत की बात ही नहीं इस स्कोर पे। तो बेसिकली अब अगला प्रश्न हमारा बनता है कि आपने एग्ज़ाम दिया 18 से लेकर 24 के बीच में, फिर उसके बाद ये रहा होगा कि भाई रिटर्न हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, कुछ तो कॉन्फिडेंस अंदर आ ही गया होगा
हाँ सर, लेकिन एक डाउट था कि नॉर्मलाइजेशन भी है और ये, बट फिर भी एक वाइब्स आ रही थी कि हाँ ठीक है हो जाएगा।
कि हाँ हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। फिर फाइनली 15 को रिजल्ट आता है आपका।
Yes sir, 15 Feb.
बड़ा कम समय मिला Phase 2 के लिए।
Yes sir.
आप जैसे बताते हैं कि आप गांव से निकल के आई, जैसे कि आप 5 भाई बहन हैं और फैमिली में इससे पहले कोई एक्सपीरियंस नहीं रहा गवर्नमेंट जॉब का। फौज तो बहुत बड़ी बात होती है, गवर्नमेंट जॉब का भी कोई एक्सपीरियंस नहीं रहा, तो कैसे जज्बा ये कहाँ से आया बेटा, आप बताओ सबसे पहले ये।
नहीं सर, कोई नहीं।
सब बस यूँ ही यूट्यूब वगैरह पे देखती थी वीडियोस जो सक्सेस वुमेंस थी, तो उन्हीं से थोड़ा मोटिवेशन, और यहाँ जब आई तो फिर सबको देखने लगी तो एक मोटिवेशन अलग से आ जाता है कि खुद तो कुछ ना कुछ तो करना ही है।
जी। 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 करना है।
तो ये सब वो सेल्फ मोटिवेशन था।
नहीं, ये सच है कि वहाँ आपने देखा तो फिर आपने डिसाइड फौज ही क्यों किया? क्योंकि देखिए सक्सेस होने के तो बहुत रास्ते हमारे समाज में ये होता है कि डॉक्टर की प्रिपरेशन में चले जाओ या इंजीनियर चले जाओ, बट उन सब के बीच आपने फौज चुना, ये थोड़ा हमें इंटरेस्टिंग लगता है।
सर ये जो है ना सोसाइटी में रिस्पेक्ट भी है और आप एक बहुत कम एज में जो है स्टेबिलिटी आपको मिल जाती है, तो इसीलिए मैंने यही लाइन।
जी। वेरी गुड। ये लाइन मुझे भी याद आती है कि <clears throat> कि हम भी एक मिडिल क्लास फैमिली से ही बिलोंग करते रहे हैं। तो उस समय यही सोच होती थी गांव से निकलने के बाद कि जितनी जल्दी जो है लाइफ क्या हो जाए, सेट हो जाए, क्योंकि फैमिली उतना लंबा सपोर्ट नहीं कर पाएगी।
सेटल हो जाए, यस सर। नहीं करती।
वो ड्यूरेशन देते थे कि एक साल है तुम्हारे पास।
हाँ सर।
हाँ,
मेरे पेरेंट्स ने भी ये कहा था ये फर्स्ट अटैम्प्ट है, क्लियर कर लो, करना है तुमको।
हम्म, क्या बात है। और अच्छी भी बात है, मुझे लगता है लोग इसको किसी भी तरह लेते हो, बट मुझे लगता है कि ये जब आप ये प्रेशर लेते हो ना तो आप ज़िंदगी में अपने हार्ड वर्क और एफर्ट्स को बढ़ा देते हो।
बढ़ा सकते हैं।
फैमिली में और भाई बहन हैं एग्जैक्टली, तो किस तरह से आप देखती हैं बाकी परिवार में किस तरह का माहौल है, किस तरह की चीज़ें हैं, कुछ बताएं आप।
यस सर। सब फैमिली जो है जैसे ओल्ड टाइप के होते हैं, जैसे दादा वगैरह तो वैसे ही हैं, बाकी पेरेंट्स हैं मेरे सपोर्टिव कि ठीक है तुम्हें जो भी लाइन चुन रही हो, बट ये है कि फर्स्ट टाइम तुम्हारा लास्ट होना चाहिए।
जी। क्या बात है।
तो सर बस वही। और मेरे जो सिबलिंग्स हैं उनको तो अभी सर सिस्टर है जो कि इलेवेंथ में है, तो वो बायो से है, तो उसका भी है फौज में, बट पापा उसको आर्मी के लिए मना कर रहे हैं।
हम्म। जी। अच्छा।
बाय the way M M B B S कह रही है करने।
और मेडिकल का टारगेट।
यस सर। और
जी, जैसे आपके पापा भी मेडिकल हॉस्पिटल में ही काम करते हैं, तो वो सोचते हैं कि बिटिया हमारी मेडिकल में जाए।
यस सर। हाँ, वो अभी से उसको कहते हैं यहाँ पे ये है बीएससी नर्सिंग कर लेना, ऐसा वैसा।
हाँ? हम्म। जी, बहुत सारे रास्ते बनते हैं, हाँ, आगे चल के।
वो कहते हैं यस सर।
जैसे आपने बताया कि अम्बाला सेंटर था, पिताजी साथ में गए, तो पिताजी साथ में गए थे, दबाव था कि मोटिवेशन था, पहले ये बताओ?
यस सर। प्रेशर था।
प्रेशर था <laughs> कि कुछ करके आना है रात में बाहर।
यस सर। आना है, ये सब करना है।
हाँ।
डर था कि अगर कहीं से भी अगर हम निकल गए तो फिर पापा रास्ते पर सुनाएंगे।
<laughs> चलिए, ये हर मिडिल क्लास फैमिली की कहानी है।
यस सर।
आ, मुझे लगता है गार्जियन का वो एक तरह का प्यार भी है दिखाने का कि हम तुम पे इतना भरोसा करते हैं और तुम्हें कर गुजरना है, और वो प्रेशर ही होता है जो हमें और बेहतर करने के लिए प्रेरित करता है।
हाँ, कर गुजरना। यस सर। यस सर, वही हमारा सेल्फ मोटिवेशन होता है कि हम कर लेते हैं।
जी जी। और दिमाग में भी रहा होगा जब आप दौड़ी होंगी तो ऐसा दौड़ी होंगी कि भाई ये फाइनल रेस है ज़िंदगी की, इसमें डन करना है।
हाँ सर, फाइनल रेस है।
कितने मिनट में किया?
अ, सर वहाँ पे मिनट नहीं बताया गया हमको, बस वहाँ पे जो है रोप लेके खड़े थे आगे और एट मिनट कंप्लीट होने पे उन्होंने उठा दिया था।
जी। जी जी। जी जी।
तो सर मुझसे बस मुझे इतना पता है मुझसे आगे तीन लड़कियाँ थी। बस मुझे यस सर।
मतलब आप टॉप पे चल रहे थे, टॉप टेन में, हाँ? बहुत बढ़िया। बाकी जो है स्क्वाट्स और सिटअप भी बढ़िया से हो गया था।
Yes sir.
<coughs> रेस में आपके यहाँ से कितने बच्चे, टोटल रिपोर्टिंग कितना था?
सर 250 की रिपोर्टिंग थी, उसमें से I think ten to fifteen he absent थी लड़कियाँ।
जी। अच्छा, एब्सेंट।
और सर जो पीएफटी जो रनिंग क्लियर किया लड़कियों ने वो 48 गर्ल्स।
ओनली 48 गर्ल्स ने?
ओनली 48 सर।
बाकी सब रेस से ही बाहर हो गई।
यस सर, रेस से ही बाहर हो गई लड़कियाँ।
जी, ये ये गर्ल्स को समझना ज़रूरी है कि इतना मेहनत करके आप जा रहे हो और एक रेस ना निकले, ये दुर्भाग्यपूर्ण है कहीं ना कहीं।
वही सर, सबसे ज़्यादा वो जो था वही था कि सारी ज़्यादातर फिफ्टी परसेंट क्या पूरी लड़कियाँ वही आउट हो गई रेस में ही।
जी।
तो एक सिर्फ एक यस सर।
तो स्क्वाट्स और सिटअप में भी कुछ लोग बाहर हुए? केवल एक, मतलब फोर्टी सेवन बढ़ी आगे। एसआरटी में तो कोई बाहर नहीं हुआ?
एसआरटी में एक लड़की।
अच्छा, वहाँ से भी एक, फिर फाइनली फोर्टी सिक्स हुआ।
सर जीडी में दो गई।
मतलब ये अच्छा था कि जितने लोग फाइनल थे वो फाइनल ही जा रहे थे। हाँ, क्या ये लिबरल हो गया था उस समय सिलेक्शन सेंटर की जो है वाकई में वो अच्छा कर रहे थे?
Yes sir. सर I don't know, वो बस मे बी कुछ प्रॉब्लम रही होगी तभी उन्होंने रिजेक्ट किया उन लड़कियों को।
हाँ, एग्जैक्टली।
Yes sir.
तो बेसिकली जीडी <clears throat> का टॉपिक क्या रहा आपका?
Sir make in India.
Make in India.
Yes sir.
कैसा लगा, कैसा एक्सपीरियंस रहा? चलो ये पहली बार मुझे लगता है Indian Airforce के अंदर जाने का मौका भी मिला होगा किसी एयरमैन सिलेक्शन सेंटर के अंदर आपको।
Yes sir.
कैसा एम्बियंस लगा, वहाँ के लोग कैसे लगे, ऑफिसर्स का सपोर्ट कैसे लगा, लेडी ऑफिसर्स कैसी थी?
Officers काफ़ी सपोर्टिव थी और लेडी ऑफिसर्स थी सपोर्टिव, बट वो ज़्यादा कांटेक्ट में नहीं आ रही थी।
हाँ। जी।
सिर्फ जो सर ऑफिसर्स थे सिर्फ वही थे और काफ़ी सपोर्टिव हैं।
हम्म, हम्म।
वहाँ पे वो खुद सपोर्ट कर रहे थे कि आप अच्छा करो, स्पेशली जीडी में जो लड़कियाँ नहीं कर पा रही थी उन्होंने उनको खुद टाइम दिया कि अब आप बोलो, आप अकेले लास्ट में बोलो, तो फिर उन्हें पूरा फुल सपोर्ट था।
जी। अच्छा, बहुत बढ़िया। तो पूरा सपोर्ट मिल रहा था।
ये सर।
चलो, तो फाइनली फिर मेडिकल के लिए कितने दिन रुके वहाँ पे?
सर मेडिकल को उन्होंने डेट दी थी सेवन मार्च को।
जी।
सेवन मार्च को हम गए लुधियाना, लेकिन सर उस दिन नहीं हो पाया।
जी। अच्छा।
तो उन्होंने कहा कि आपको स्टे करना, नाइन को आना है। तो होली थी तो हम लोग के लिए प्रॉब्लम थी, तो हम लोग को वहाँ स्टेशन पे ही रुकना पड़ा पूरी रात ए, आठ को भी।
जी। हम्म। जी।
तो फिर वहाँ नाइन को उन्होंने क्लियर किया।
रिपोर्ट किया आपने मॉर्निंग, तो काफ़ी टफ हो गया होगा, बहुत अ, कहते हैं हरासमेंट भी बहुत ज़्यादा हो गया हो।
यस। बहुत टफ था सर, बहुत ज़्यादा।
तो मेडिकल पे कितने बजे रिपोर्ट कर दिए थे मॉर्निंग में?
सर सेवन को जो था वो सिक्स सिक्स थर्टी और नाइन को nine nine A M.
nine nine O Clock के आसपास आपको रिपोर्ट करना था।
Yes.
<coughs> मेडिकल बहुत बढ़िया गया, कोई दिक्कत नहीं कहीं से कहीं तक।
No sir, कोई दिक्कत नहीं थी।
तो कितने बजे रात को फाइनली जो है ग्रीन कार्ड मिला?
सर शाम को मिल गया था पाँच बजे।
अच्छा, पाँच बजे तक। अच्छा, लेडीज़ में थोड़ा सा लिबरल रहे हैं, जल्दी छोड़ने की कोशिश की है।
हाँ सर।
तो उसी दिन ट्रेन थी रिटर्निंग की, फिर रुकना पड़ा नौ तारीख को?
नहीं सर, उसी दिन हम शाम को हम के मतलब जैसे ही मिलता है, चाहे रिजर्वेशन हो या ना हो, चलो यहाँ से।
निकलना है। हाँ, थक गए थे वहाँ पे।
बहुत ज़्यादा सर।
अच्छा, ये भी चीज़ होती है, अपना देश अपना कल्चर अलग होता है, अपना खाना अपना होता है, थोड़ा बाहर जाने पे ये चैलेंजेस तो बढ़ ही जाते हैं ना।
अपना होता है सर। हाँ बहुत सर, खाने पीने को भी ठीक से हम लोग खा पीने मतलब दौड़ते रहो, सिर्फ रनिंग रनिंग दौड़ते रहो।
हाँ, रनिंग रनिंग रनिंग। लेकिन ये कि एक बार जब ग्रीन कार्ड हाथ में आया होगा तो जी, और काफ़ी लंबा समय आपको हो गया था, तीन तारीख से लेकर के जो है।
हाँ सब सुकून मिला लास्ट में। यस आई कैन. ये सर मैं यहाँ से अट्ठाईस को एम के एच का हॉस्टल में ही रहती थी मैं, यहाँ से मैं निकल गई थी तो फिर काफ़ी दिन
जी जी। जी। काफ़ी लंबा आपके लिए जर्नी रही। हाँ, बट कहते हैं कि अंत भला तो सब भला।
सब भला। यस
तो फाइनली जब सक्सेस मिल जाती है तो एक खुशी मिलती है।
वाकई में बच्चे आशु मैं कहूँगा कि फीडबैक भी दें, लाइक एक कैसे जो बच्चियाँ हैं उनके अंदर भी मोटिवेशन ये पैदा हो। और सोचिए कितनी गर्व की बात है आज के डेट में आशु कि now navy giving opportunity, airforce दे रहा है, अभी Indian army में आया, डब्ल्यू एम पी दे रहा है, इतना बढ़िया मौका है। हाँ, लेकिन थोड़ा हाइट एक इशू है, उसमें एक सौ बासठ मांग लिया है। कितनी हाइट है आपकी?
यस सर सर मेरी 155 है।
चलिए परफेक्ट हाइट है <laughs> जो चाहिए जिस विभाग के लिए।
यस सर
तो उधर वन सिक्सटी टू मांगा है। थोड़ा यही एक चैलेंज है, मैं इसको भी चाहता हूँ कि Indian army जल्द से जल्द इसको वन फिफ्टी फाइव के आंकड़े पे ले आए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा बच्चियों को मौका मिलना स्टार्ट हो जाए। NDA भी आपके ट्रैक पे है, जैसे आपने कहा कि NDA की एज ओवर हो गई, जानकारी नहीं थी।
yes sir as मेरी ओवर हो चुकी है।
हाँ चलिए बहुत बढ़िया। बहरहाल Airforce से कारवां रुकता नहीं, यहाँ पर कारवां लाइफ का शुरू होता है। और जितनी गर्ल्स एस्पिरेंट है उनको मैं एक चीज़ आश्वस्त कर देना चाहता हूँ कि ठीक है, टैग अग्निवीर का है, लेकिन ये मान के चलिए कि सब हंड्रेड परसेंट परमानेंट है जो इस बैच में जा रही हैं सारी के सारी।
सर उन्होंने ये भी बोला है कि आफ्टर फोर इयर्स वो जो हम फोर इयर्स में जितना भी काम कर रहे हैं वो अलग से पॉइंट्स अपना वो हमें नहीं बताएंगे क्या पॉइंट्स है हमारा, तो फिर वो सबको निकाल देंगे जॉब से, मतलब कर देंगे।
जी। जी। जी, क्या पॉइंट बन रहा है? हम्म। हम्म।
उसके बाद सबका टेस्ट होगा।
फिर से फ्रेश पूरे हैं जी।
यस सर, फ्रेश होगा। उसके बाद जो हम क्वालिफाई करेंगे और जो पॉइंट्स वो खुद से देंगे, अगर वो क्वालिफाई करते तो हम परमानेंट हो जाएंगे आगे।
उसी के दम पे आगे फर्दर परमानेंट उसी कैटेगरी में होंगे। देखो अल्टीमेट ये मेरा मानना है आशु कि जो बच्चे एफर्ट अच्छा करेंगे, मेहनत करेंगे ईमानदारी से, उनके लिए कोई क्वेश्चन मार्क नहीं है। जो नहीं करेंगे उनको भुगतना पड़ेगा, that is all about. But अभी बहुत सारी चेंजेस होने हैं, इस बात को लेके बहुत ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है। आप जा रहे हैं तो मतलब आप परमानेंट, इतना ट्रेनिंग करके इतनी जल्दी फोर्स बाहर करने वाले किसी को नहीं है, सब रास्ते बेहतर होंगे ओवरऑल, ठीक है ना। तो परिवार में भी खुशी का माहौल है, लोग इसको एक्सेप्ट कर पाते हैं कि हाँ ये बिटिया Indian Airforce में सेलेक्ट हो गई है, समझते हैं इस बात में।
ये सब थोड़े विलेजर्स हैं जो मतलब जेलसी टाइप के, तो हाँ पहले कह रहे थे जब रिटर्न क्वालिफाई हुआ तो उन्होंने बोला कि अरे रिटर्न ही तो है, रेस कैसे करेगी वो, वो कर लिया तो कह रहे हैं चार साल की ही तो है।
हाँ। अच्छा, हाँ वो गांव देश में होते हैं लोग। हम्म। हाँ कोई बड़ी बात नहीं है। हम्म। तो है। अच्छा, एक बड़ा दुख मुझे ये चीज़ को लेके होता है, शायद ये मैं पूरे समाज से ये बात कहना चाहता हूँ। एक तो सबसे पहले बिटिया कुछ कर रही है ज़िंदगी में, कितना हैवी मोटिवेशन होना चाहिए पूरे समाज के लिए कि हम अब बॉयज़ के साथ साथ गर्ल्स को भी मौका दे रहे हैं, फौजी मौका दे रहे हैं। इतनी कम उम्र में इंसान सोच भी नहीं सकता। और सर शायद दुनिया को बहुत आसान लगता होगा, लोग दूसरे एग्ज़ाम को बहुत टफ मानते हैं, बट मैं मानता हूँ कि फ़ौज से ज़्यादा इंटरेस्टिंग, क्रेडिबल और ऑथेंटिक सिस्टम ऑफ examination किसी एंट्री का है ही नहीं भारत में। फ़ौज के अंदर सफलता केवल रिटर्न पे नहीं संभव है। इस बच्ची को उतना ही मेंटेन फिजिकल में करना पड़ा, एक लड़की हो करके, उतना ही बच्चों को GD/SRT के लिए मेहनत करना, और हर स्टेप पे कहीं भी आप बाहर हो सकते हैं, उतना ही जिम्मेदारी मेडिकल को लेके है। कौन सी ऐसी एंट्री है जो इतने स्टेज आप टेस्ट से गुजरना पड़ता हो? एक I T N भी बनना, रिटर्न क्वालिफाई किए बाद खत्म।
यस सर, एक स्ट्रेस बना रहता है।
आप किसी भी तरह से हो, आपके बॉडी से किसी को क्या मतलब है ओवरऑल। आपको इंजीनियर बनना है, आप क्वालिफाई किए बाद खत्म। बट यहाँ तो बहुत बड़ा चैलेंज है, तो बहुत बड़ी चीज़ है और मुझे लगता है कि हम सबको इस बात का रिस्पेक्ट देना चाहिए, रिगार्ड करना चाहिए।
और इस बात की अवेयरनेस समाज में बहुत होनी चाहिए। और ये सब तो प्रेरणा स्रोत है सर, इन्हीं के माध्यम से मुझे लगता है समाज बदलेगा। जिस दिन बच्ची वर्दी पहन के आएगी और वो लुक आएगा, एक अलग तरह का अपीयरेंस होगा, देन पीपल विल रियलाइज, हाँ, तब लोग महसूस करेंगे। And I think thanks to your parents, because ऐसे समाज में सबके बीच वो आपको मौका दिए। क्या नाम है पिताजी के आपका?
Sir Shiv Bahadur Yadav.
शिवाद। तो वही बहुत बहुत जो है बधाई उनको सबसे पहले। बहुत बड़ी चीज़ सर बिटिया ने अचीव की है, शायद लोगों को समझ में ना आए। आपके पिताजी तो आपके साथ संघर्ष किए हैं तो समझ रहे होंगे कि कितना बड़ा टास्क एंड प्रोसेस रहा है पूरा का पूरा।
Yes sir.
और अभी आगे करियर ब्रॉडर ही जाएगा, इसमें कुछ कमी आने वाली नहीं है। आशु, लास्ट मैसेज बच्चियों को आप क्या देना चाहेंगे जो Indian Airforce की तैयारी कर रहे हैं?
सर मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगी कि ये माइंडसेट बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है कि चार साल का है ये कितने साल का है। सिर्फ आपको एक स्टेबिलिटी चाहिए, तो आप किसी भी फील्ड में जा रहे हो तो दूसरों का मत सुनो, सिर्फ अपना सुनो और करके दिखाओ।
अपना सुनो, बिल्कुल करके दिखाओ, that is more important word. और जो काबिल होगा, जो करेगा, वो हमेशा टिकेगा और आगे बढ़ेगा। Thank you so much. आप हो छोटे से बट बड़े मैच्योर टाइप के हो, हाँ, इट्स अ वेरी गुड. ये हाँ?
तो हाइट के लिए सब मुझे बोलते हैं।
<laughs> हाँ, कैसे Indian Airforce में चली गई, अब कौन समझाए कि हाइट का क्राइटेरिया फौज में जो है वो लेबर छाप वाला नहीं है, हाँ, वो पैरामिलिट्री फोर्सेस में होता है बड़ा बड़ा हाइट वाला आदमी, इधर तो जेन्युइन हाइट्स भी एक्सेप्टेबल हैं। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है, बहुत छोटी सी उम्र में बहुत अच्छे संस्कार हैं, बहुत अच्छी आपकी परवरिश हुई है बेटा। ऐसे ही कॉन्फिडेंस बनाए रखो, ज़िंदगी में भी आपको बेटा बहुत आगे जाना है, ठीक है ना। ये लाइफ का स्टार्ट है जो आपको एक डायरेक्शन मिल रहा है और उस गाँव के लिए गर्व की बात है, शायद लोग महसूस कर पाएँ। मैं इस मैसेज से, क्योंकि मैं भी प्रतापगढ़ ज़िले से जुड़ा हूँ, बहुत नज़दीक ज़िला है वो हमारे, और ज़्यादातर रिलेशन कनेक्टिविटी है, तो मैं समझता हूँ क्या माहौल है गांव देश का, कितने पढ़ने वाले हैं और कितनी सफलताएं मिल रही हैं। ज़्यादातर जो यंगस्टर्स हैं वो डाइवर्टेड हैं, तो दुख होता है उस चीज़ को देख करके। बट मुझे लगता है कि आप सब बेटा जब इस तरह से चीज़ें कर रहे हो तो ये बहुत प्राउड मोमेंट है, बहुत लोगों को प्रेरणा मिलेगी और देखिएगा धीरे धीरे सब कुछ बदलता हुआ दिखाई देगा। चलिए, thank you so much, it was nice discussion with you बच्चा, और ऐसे ही मोटिवेटेड पॉजिटिवली लोगों को पॉजिटिव करते चलो, ठीक है ना। Thank you very much, wish you good luck. और एक बात मैं हमेशा लास्ट में कहता हूँ कि अगर आशु कर सकती हैं तो देश की हर बिटिया हर बच्ची कर सकती है। बस बेटा अपने अंदर जज्बा पालो, अपने आप पे भरोसा रखो और एक बात ध्यान रखना, दुनिया में किसी की मत सुनो, केवल अपने पेरेंट्स की सुनो, क्योंकि वही ऐसे व्यक्ति हैं इस धरती पे ईश्वर की तरह आपके लिए कि वो आपका अच्छा सोचते हैं, सही सोचते हैं और हमेशा आपको सही दिशा में ले जाना चाहते हैं। और बाकी अपने दिल की सुनो यार, और मुझे लगता है इन दोनों का समागम बेहतर है तो आप सब कुछ अचीव कर सकते हैं।
कर सकते हैं।
चलिए, thank you so much, wish you good luck, जय हिंद, जय भारत।